हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Class 11 की जो आपकी Biology बुक है उस बुक से chapter number 8 Cell The Unit of Life. इस वीडियो में आगे हम जो डिस्कस करने वाले हैं, प्रीवियस वीडियोस तक हमने जो है यहाँ तक हमने कंप्लीट कर लिया था। प्रोकार्योटिक में स्ट्रक्चर में हमने यहाँ तक जो है कंप्लीट कर लिया था, फिम्ब्रे पिलाई हमने पढ़ लिया था, फ्लैजेला के बारे में पढ़ लिया था, सब हमने पढ़ लिया था। आज इस वीडियो में आगे हम कवर करने वाले हैं राइबोसोम्स, इंक्लूजन बॉडीज एंड यूकार्योटिक सेल्स में हम Cell जो है Cell Membrane हम कवर कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज जो हमें इस वीडियो में पढ़ना है। तो इसको अच्छी तरह से समझ-, समझिएगा। जो ये 2020 में से जो क्वेश्चन भी आया हुआ था इंक्लूजन बॉडी से, तो ये ऑप्शन पूछ, क्वेश्चन पूछा हुआ था कि कौन सा करेक्ट है इंक्लूजन बॉडीज़ के लिए, कौन सा इनकरेक्ट है, ये पूछा हुआ था। और जो तो करेक्ट आपको करेक्ट पता होगा तभी तो इनकरेक्ट बताएंगे, तो बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम राइबोसोम्स के बारे जो है हम बारे में जो आगे अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। तो एक बार यहाँ पे थोड़ा सा हम राइबोसोम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। वैसे आ-, हम आगे जो इसके बारे में जो अच्छी तरह से डिटेल में, डिटेल में जो है पढ़ेंगे, आगे दिया हुआ आपका वाला टॉपिक। तो राइबोसोम्स क्या होती हैं, जो है कुछ ग्रैनुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि क्या करते हैं आपके राइबोसोम्स जो है प्रोटीन सिंथेसिस में आपकी जो है हेल्प करते हैं। जो प्रोटीन्स वगैरह होते हैं ना, तो ये बनाने में जो है हेल्प करते हैं सार-, सारे जो राइबोसोम्स है। ये भी कोई भी इन पे राइ-, राइबोसोम्स में जो है वो इनकी कोई भी जो है मेम्ब्रेन नहीं होती इनमें। तो ये सेवेंटी एस होते हैं, एट्टी एस होते हैं, सेवेंटी एस प्रोकार्योट्स में, एट्टी एट यूकार्योट्स में, इसके बारे में पढ़ेंगे आगे, तो ये इतना याद रखिएगा आपको। तो क्या होता है कि डीएनए से जो है आपका आरएनए बन, जो है डीएनए से क्या बनता है आपका आरएनए बनता है, वो भी कौन से वाला डीएनए से बनता है आपका एमआरएनए बनता है। डीएनए हो गया, उससे क्या डीएनए हो गया, जैसे देखिए इससे क्या बनेगा आपका एमआरएनए। तो इसको एक बार समझ लीजिएगा अच्छी तरह से। डीएनए से क्या बनता है आपका एमआरएनए। तो एमआरएनए बनता है, इसको हम क्या नाम देंगे, इसको हम नाम देंगे ट्रांसक्रिप्शन, टी लिख देता हूँ। तो डीएनए से जब आरएनए बना, एमआरएनए बना, मैसेंजर आरएनए इसकी फुल फॉर्म है, इसके बारे में डिटेल में हम ट्वेल्थ में पढ़ेंगे आगे, जो जेनेटिक्स में ट्वेल्थ में इसमें पढ़ेंगे, बट अभी फिलहाल के लिए आप नॉर्मल जो है इसको याद रखिए। डीएनए से एमआरएनए बनने की प्रक्रिया को, इस प्रोसेस को हम कहेंगे ट्रांसक्रिप्शन, टीआर लिख देता हूँ, हम कहेंगे ट्रांसक्रिप्शन। फिर आगे एमआरएनए से क्या बनेगा, प्रोटीन बनेगा। तो डीएनए से एमआरएनए बनेगा तो उसे एमआरएनए कहेंगे। फिर आगे एमआरएनए से क्या बनेगा, प्रोटीन बनेगा, जो कि कौन बनाएगा, राइबोसोम बनाएंगे। और जो एमआरएनए से प्रोटीन, आगे जो प्रोटीन बनेगा, पी लिख देता हूँ, प्रोटीन बनेगा, इसे हम क्या कहेंगे, ट्रांसलेशन कहेंगे। तो डीएनए से एमआरएनए, इसे हम कहेंगे ट्रांसक्रिप्शन, और एमआरएनए से जो है आपका प्रोटीन बनेगा उसे हम ट्रांसलेशन कहेंगे। इस प्रोसेस को बस आप याद रखिएगा, डिटेल में इसके बारे में आगे ट्वेल्थ में जेनेटिक्स में पढ़ेंगे, बट नॉर्मली इसको आप याद रखिएगा क्योंकि यूज़ होंगी टर्म्स। अब आगे देखते हैं इसके बारे में क्या क्या लिखा हुआ है। इन प्रोकार्योट्स, प्रोकार्योट्स में क्या होता है, ribosomes are associated with the plasma membrane of the cell wall. तो क्या होता है, राइबोसोम्स क्या होते हैं, Plasma Membrane में जो Plasma Membrane, Membrane होती है Cell की, जो Cell Membrane होती है उसके पास ही जो है पाए जाते हैं, उससे पास ही जो है पाए जाते हैं राइबोसोम्स। जो मतलब हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था, सारी ऑर्गेनाइज जो एब्सेंट होती है प्रोकार्योट्स में एक्सेप्ट राइबोसोम्स हमने पढ़ा था, क्योंकि ये प्रोटीन सिंथेसिस करती है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं।
They are about fifteen nanometre by twenty nanometre, fifteen by twenty इनका साइज होता है nanometre in size, and are made up of two sub units. कितनी सब यूनिट्स की बनी होती है? दो सब यूनिट की बनी होती है, fifty S and thirty S. तो इसे हम जो टोटल, इसे हम टोटल नहीं करना, इसमें जो बायो में यूज़ किया गया है सिर्फ ये कि आपके जो बायो के दो पार्ट होते हैं, एक ये वाला, एक बड़, ये वाला बड़ा पार्ट हो गया और ये ऊपर वाला छोटा पार्ट हो गया। तो एक यूनिट को हम, हम कहेंगे थर्टी एस वाली को हम कहेंगे थर्टी एस और इस बड़े वाली को हम कहेंगे कौन, कौन सा, फिफ्टी एस कहेंगे। तो अब आपको इतना क्लियर हुआ होगा। इन दोनों का जो हम मिला के जो हम क्या कहेंगे, इन दोनों को मिला के इन्हें हम प्लस नहीं करेंगे, फिफ्टी प्लस थर्टी कितना होगा एट्टी, बट हम प्लस नहीं कर रहे हैं बायो में। बायो में सिर्फ नॉर्मली हम बता रहा हूँ आपको, बायो में क्या होता है सेवेंटी एस बनेगा, ये फिफ्टी एंड थर्टी क्या बनेगा, सेवेंटी एस बनेगा। और आपका जो एक और होता है जो आपका फिफ्टी की बजाय क्या हो जाएगा सिक्सटी एस, और जो है प्लस में, प्लस नहीं होगा वैसे होगा थर्टी की जगह फोर्टी एस होगा। इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे एट्टी एस कहेंगे। सो अब आपको इतना क्लियर हुआ होगा, ये प्लस नहीं होगा, पहले बता रहा हूँ इसके बारे में, आगे हम अच्छी तरह से पढ़ेंगे क्या होता है, क्या होता है, ये सब क्या होता है, तो बट अभी के लिए आप ये याद रखिएगा। तो इसे आगे हम पढ़ेंगे अच्छी तरह से। तो इसमें जो है प्लस नहीं होता, ये सिर्फ बायो में जो है इसको जो है बायो में आप याद रख सकते हैं, बायो में इसको ऐसे ही किया जाता है। तो किस तरह से अच्छी तरह से जानेंगे हम आगे। तो इसमें क्या होता है, इनका थर्ट फिफ्टी और थर्टी एस जो है दो यूनिट से बना होता है, छोटे वाली थर्टी और बड़े वाली fifty S, which when which which when present together form the seventy S prokaryotic ribosome. क्या बनाएगा वो प्रोकार्योटिक राइबोसोम, कौन से वाला, सेवेंटी एस बनाएगा। Ribosomes are the site of protein synthesis. Ribosomes किसके लिए जो है, है ये जो है प्रोटीन सिंथेसिस के लिए जो है होते हैं ये राइबोसोम्स। सेवरल राइबोसोम्स में attach to the single mRNA and form a chain called polyribosomes और पॉलीसोम। तो क्या होता है पॉलीराइबोसोम और पॉलीसोम, इसको जो है जरा से एक बार पढ़, एक बार जो है समझते हैं इसको क्या होता है कि क्या होता है आपकी जैसे ये जो ये वाली आपकी जो है छो, छोटा, ये जब जब तक जो है हमें प्रोटीन सिंथेसिस नहीं करना होता है, आपकी जो अलग अलग जैसे ये छोटे वाली हो गई और ये बड़े वाली यूनिट हो गई आपकी राइबोसोम्स की मैंने आपको अभी बताई, तो ये अलग अलग कहीं कहीं जो साइटोप्लाज्म में बिखरी हुई पड़ी रहती हैं। लेकिन जब हमें प्रोटीन जो है सिंथेसिस करना होता है, अब ये कौन बताएगा कि हमें प्रोटीन सिंथेसिस करना है, जो है डीएनए बताएगा, उसमें जो जीन्स होते हैं उनके पास इंफॉर्मेशन है कि हाँ भाई हमें इस टाइम पे बनाना है जो है प्रोटीन बनाना हमें, तो ये अलग अलग बिखरी पड़ी रहती हैं। बट जब इन्हें प्रोटीन बनाना होता है तो अपने आप जो है अपने पास जो है दोनों यूनिट्स हैं अपने आप ऐसे पास आ जाती हैं। तो इसमें पास आती है तो क्या होता है, यहाँ पे पूरी जो है जो है यहाँ पे क्या हो जाएगी, एक पूरा एक जो है यहाँ पे क्या आपका ये क्या है आपका यहाँ पे सिंगल एमआरएनए है, यहाँ पे ये क्या आपका एमआरएनए है। और इसमें ये वाली ये वाली क्या हो गई आपकी, ये वाली हो गया आपको ऊपर वाली जो आपका जो सब छोटी वाली यूनिट हो गई, ये नीचे वाली छोटी यूनिट हो गई, और जो आपकी ये ऊपर वाली क्या हो गई बड़ी सब यूनिट हो गई। तो इसके बीच में एमआरएनए लग गया। तो यहाँ पे इसी तरह यहाँ पे लग जाएगा, यहाँ पे बड़ी यूनिट लग जाएगी, यहाँ पे छोटी लग जाएगी, बड़ी लग जाएगी। इस तरह डिटेल में ट्वेल्थ में पढ़ेंगे, बट अभी आप नॉर्मली समझ लीजिए। तो ये बीच में एमआरएनए हो गया और ये नीचे सब स्मॉल यूनिट हो गई, ऊपर सब लार्ज सब यूनिट हो गई। तो इससे क्या बनेगा कि ये जो इससे जो है जो यहाँ पे ऊपर एक चेन बनती जाएगी, जिसे हम क्या किसकी चेन बनती जाएगी, प्रोटीन की चेन जो है बनती जाएगी। तो यहाँ पे चेन जो बनती जाएगी, फिर उसके बाद ये चेन इससे अलग हो जाएगी और क्या होगा, प्रोटीन का सिंथेसिस जो है हो जाएगा।
तो हमने क्या करा, इस तरह से जो है एम आर एन ए ले आए, इसमें जो छोटी और बड़ी यूनिट रख ली। ये तो सिर्फ नॉर्मली बता रहा हूँ, ऐसे तो उसको डिटेल में अच्छी तरह से आगे पढ़ना है, आगे ट्वेल्थ में ये तो, बट ये नॉर्मली आप समझ लीजिएगा। इस तरह से मैंने आपको बताया, इस पर जो चेन बनेगी प्रोटीन सिंथेसिस होगी, फिर इसके बाद ये चेन जो है अलग हो जाएगी इससे, फिर से ये राइबोसोम्स वगैरह ये जो है राइबोसोम्स है ये, इनकी जो स्मॉल ये वाली यूनिट और ये वाली यूनिट, बड़ी और छोटी यूनिट, छोटी और बड़ी जो है अलग हो जाएंगी। तो ये जब प्रोटीन बनाना होता है तब ये अपने पास में आते हैं। तो इस, तो जब या-, ये जो आपने आपस में यहाँ पे एम आर एन ए होगा ये हो गया, इसे हम क्या कहेंगे, पोलीराइबोसोम। इसे हम क्या कहेंगे, पोलीराइबोसोम्स। तो आई आपको इतना क्लियर हुआ होगा। तो सेवरल राइबोसोम्स, जो कुछ राइबोसोम्स हो गए, में attach to the single M R N A, इस तरह से जो है अटैच हो जाएंगे, यहाँ पे सिंगल एम आर एन ए से अटैच हो जाएंगे एंड फॉर्म अ चेन, इस तरह से ऐसे जो प्रोटीन की चेन बना लेंगे, इस तरह से एक चेन बना लेंगे, जिसे हम क्या, क्या कहेंगे, पोलीराइबोसोम्स या फिर पॉलीसोम। क्या कहेंगे, पोलीराइबोसोम्स या फिर पॉलीसोम कहेंगे। ये पी वाई क्यू का जो है क्वेश्चन है, इसमें पी वाई क्यूज में जो है आया भी हुआ है कि पोलीराइबोसोम्स और पॉलीसोम क्या है, या फिर स्टेटमेंट जो है दी हुई है उनमें से तीन चारों में से कौन सा करेक्ट है, तो इस तरह से करके आया भी हुआ है, तो इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। द राइबोसोम्स ऑफ पॉलीसोम, जो पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम, जो राइबोसोम्स है पॉलीसोम के, translate the M R N to protein. तो ये क्या करते हैं, ये जो चेन है एम आर एन ए, ये चेन है एम आर एन ए को किसमें, प्रोटीन में जो है कन्वर्ट कर देते हैं। क्या करते हैं, प्रोटीन एम आर एन ए को प्रोटीन में कन्वर्ट कर देते हैं। तो आई आपको इतना क्लियर हुआ होगा, तो इस तरह से आई होप आपको क्लियर हुआ होगा इतना। तो आर एन ए के जो है थ्री टाइप्स होते हैं, तो ये डी एन ए से एम आर आर एन ए बनता है, तो उसके भी थ्री टाइप्स होते हैं आर एन ए के। डी एन ए से आर एन ए जब बनता है तो आर आर एन ए होता है एक तो, और एक ये वाला एम आर एन ए होता है, और एक टी आर एन ए होता है। जो आपका, जो आपका आर आर एन ए होता है, जो राइबोसोमल आर एन ए होता है, प्रोटीन सिंथेसिस के लिए होता है। M R N A, sorry, M R N A आपका प्रोटीन सिंथेसिस के लिए होता है। जो टी आर एन ए होता है तो वो क्या, किसके लिए होता है, अमाइनो एसिड को जो है लेके आता है। प्रोटीन की चेन क्या होती है, जो है ये अमाइनो एसिड की चेन को ही हम क्या कहते हैं, जो है प्रोटीन कहते हैं। तो साइटोप्लाज्म से जो अमाइनो एसिड जो है टी आर एन ए लेके आता है। तो इतना सिर्फ आप अभी इतना जानिए, तो आगे डिटेल में आगे पढ़ना ही हमें। अब देखते हैं इंक्लूजन बॉडीज़ क्या है। ये तो हमने जो है राइबोसोम के बारे में हमने बात करी थी, इसमें, इसमें कौन सा राइबोसोम होता है, किस तरह से इसमें प्रोटीन सिंथेसिस जो है होती है। हमने नॉर्मली जो है प्रोटीन सिंथेसिस बिल्कुल थोड़ा सा हमने डिस्कस किया, बाकी डिटेल में आपको नहीं करना। इंक्लूजन बॉडीज को देखते हैं क्या होता है। Reserve material in prokaryotic cells are stored in the cytoplasm in the form of inclusion bodies. अब क्या होता है, इनमें कुछ चीज़ों का मटीरियल, मान लो कोई चीज़ हो गई, एक्स्ट्रा चीज़ हो गई हमारे पास जो खाने पीने की मतलब बॉडी में जो सेल में बन रही हैं, तो क्या होगा, वो प्रोकार्योटिक सेल्स में कुछ स्टोर हो जाएंगे साइटोप्लाज्म में। किस फॉर्म में, इंक्लूजन बॉडीज़ की फॉर्म में। किस फॉर्म में, इंक्लूजन बॉडीज़ की फॉर्म में जो है स्टोर हो जाएंगी। कुछ भी रिजर्व मटीरियल होगा, कोई भी एक्स्ट्रा मटीरियल होगा, वो सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, इंक्लूजन बॉडीज़ की फॉर्म में स्टोर हो जाएंगी साइटोप्लाज्म में। These are not bound by any membrane system and lie free in the cytoplasm. तो ये पी वाई क्यू था कि ये जो है not bound by any membrane system, ये ऑप्शन करेक्ट था उस वाले में ट्वेंटी ट्वेंटी में। ये वाला ऑप्शन जो है ए जो है सेकेंड ऑप्शन मान लीजिए दे दिया आपको, not bound by any membrane system. इनमें जो कोई भी जो है मेम्ब्रेन जो है मेम्ब्रेन सिस्टम जो है नहीं होता, मतलब कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते। और lie free in the cytoplasm, ये भी उसमें ऑप्शन में था। तो ये इस तरह से आपके एन सी ई आर टी के लाइन आनी चाहिए।
तो फिलहाल हम अभी समझते हैं पी वाई क्यूज जो मैं आपके लिए बाद में लेकर भी आऊँगा। तो these are not bound, bound by any membrane, कोई भी मेम्ब्रेन से बाउंड नहीं होती, कोई मेम्ब्रेन नहीं लगी होती इनके चारों तरफ। And lie free in the cytoplasm, cytoplasm में फ्रीली जो है पड़े रहते हैं। एग्जाम्पल क्या हो गए, फॉस्फेट ग्रेन्यूल्स हो गए, कुछ साइन साइनोफाइसिन ग्रेन्यूल्स हो गए एंड ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स हो गए। तो ये इसके एग्जाम्पल्स हो गए, जो इसके एग्जाम्पल्स हो गए साइन जो phosphate, cyanophycean and glycogen granules. अब क्या होते हैं, कुछ गैस वैक्यूल्स भी होते हैं found in brune, blue green and purple and green photosynthetic bacteria. इनमें जो गैस वैक्यूल्स जो है कुछ पाए जाते हैं। तो I hope आपको इतना क्लियर होगा। और ये जो साइनोफाइसिन जो है ग्रेन्यूल्स क्या होते हैं, स्टार्च होता है एक तरह से। तो I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। इंक्लूजन बॉडीज़ भी, राइबोसोम्स भी, इस तरह से जो इसकी एम आर एन एस पे लग जाएगा और ये जो एक चेन बना लेगा, तो इस तरह से जो है हो जाएगा इसमें प्रोटीन फॉर्मेशन। तो I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। एक चेन, चेन बना लेगा ये, इस चेन इसे हम क्या कहेंगे, पॉलीराइबोसोम्स कहेंगे। फिर ये क्या होगा, ये पॉलीसोम जो है पॉलीराइबोसोम से फिर पॉलीसोम कह सकते हैं, पॉलीसोम जो है एम आर एन ए को प्रोटीन में जो है बना देगा। सो हमने ये अच्छी तरह से कंप्लीट कर लिया प्रोकार्योटिक सेल्स हमने प्रीवियस वीडियो में यहाँ तक तो हमने कर ही लिया था। आज, आज हमने इस वीडियो में राइबोसोम्स एंड इंक्लूजन बॉडीज हमारा रहता था, ये भी हमने कर लिया है। तो आगे अब हम चलते हैं यूकैरियोटिक सेल्स में। तो चलते हैं यूकैरियोटिक सेल्स में। तो चलिए देखते हैं यूकैरियोटिक सेल्स होते क्या हैं। हमने सबसे पहले पढ़ा था मेन डिफरेंस हमने क्या पढ़ा था, वो होते हैं जिनमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है, जो है बाउंडेड होती है, इनमें जो है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है पाई जाती है, न्यूक्लियस के चारों तरफ जो मेम्ब्रेन पाई जाती है। जैसे सेल हो गया, इसमें न्यूक्लियस हो गया, इस पर जो मेम्ब्रेन जो है पाई जाएगी। ये जो है मेनली डिफरेंस होता है। इनमें क्या होता है यूकैरियोट्स में, एटी एस जो है आपका क्या होता है, राइबोसोम होता है। एटी एस हमने अभी पढ़ा, एटी एस इनमें जो है पाया जाता है। ये एस क्या होता है इसमें, इसके बारे में आगे जानेंगे। तो इसमें जो है एटी एस जो है राइबोसोम होता है। और इसमें सारी ऑर्गेनेलीज जो है माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, क्लो-, जो क्लोरोप्लास्ट हो गया, प्लास्टिड्स हो गया जो कि प्लांट में पाए जाते हैं, एनिमल्स में नहीं पाए जाते हैं, ये सब हो गए, राइबोसोम्स हो गया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो गया, गोल-, गोल्जी बॉडी हो गया, सारे पाए जाते हैं। बट प्रोकार्योट्स में सारे एब्सेंट होते हैं एक्सेप्ट राइबोसोम्स। तो देखते हैं the eukaryotes includes all protist, plant, animal and fungi. हमने पढ़ा था कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में, चैप्टर नंबर टू में बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी, प्लांटी, एनिमल ये सारे होते हैं। तो मोनेरा क्या होते हैं, प्रोकार्योट्स होते हैं, और सारे क्या होते हैं, यूकार्योट्स होते हैं, हमने पढ़ा था। तो ये सारे क्या होते हैं, यूकार्योट्स होते हैं, ये तो हमने पढ़ा ही हुआ है। In eukaryotic cells, there is an extensive compartmentalization of the cytoplasm through the presence of membrane bound organelles. तो इसमें क्या पाया जाता है, जो साइटोप्लाज्म में अलग-अलग जो आपकी मेम्ब्रेन बाउंड जो है ऑर्गेनेलीज जो है पाई जाती है, अलग-अलग जो आपस में जो है मिलजुल के जो है रहती हैं, जिनमें से आपस में जो रहती है एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम का मतलब आगे हम पढ़ेंगे, इसका मतलब यही है एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम का कि आपस में जो है क्लोज एसोसिएशन में रहती है, आपस में थोड़ा बहुत जो है, जो है क्लोज एसोसिएशन में रहती है और आपस में जो कोऑर्डिनेट करती है अपने फंक्शंस को, आपस में इनका कोऑर्डिनेटेड जो है फंक्शन है, इसे हम एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम, इसलिए जो है एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम में हम ई आर को, गोल्जी बॉडी को और लाइसोसोम्स को और वैक्यूल्स को हम कंसिडर करते हैं। तो इसका मतलब यही है, तो आपस में रहती हैं जो है आपस में काम करती हैं।
लेकिन इसमें जो है माइटोकॉन्ड्रिया और जो प्लास्टिड्स नहीं आते। क्यों, आगे इसके बारे में पढ़ेंगे, वैसे एक बार बता देता हूँ। वो इसलिए नहीं आते क्योंकि इनका फंक्शन जो है उनसे कोऑर्डिनेटेड नहीं होता, उनका फंक्शन इससे कोऑर्डिनेटेड नहीं है, उनका अपना अलग ही फंक्शन है। अब ऐसे जानेंगे ऐसे क्या है इनमें आसपास का जो है कोऑर्डिनेटेड फंक्शन क्या, आगे पढ़ेंगे। Eukaryotic cells possesses an organised nucleus with nuclear envelope. अब यूकैरियोटिक सेल्स में मैंने आपको बताया कि इनके पास क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, जिसमें क्या होती है, अच्छे ऐसे ऑर्गेनाइज जो है न्यूक्लियर एनवलप इनमें जो है पाई जाती है। इन एडिशन, अब इसके अलावा क्या हो गया, न्यूक्लियस जो है मेम्ब्रेन जो है इनमें पाई जाती है, इनमें बाउंड ऑर्गेनेल्स पाई जाती है। Eukaryotic cells have a variety of complex locomotory and cytoskeletal structures. इनमें क्या पाया जाता है, कुछ लोकोमोशन, लोकोमोटरी के लिए, लोकोमोशन के लिए और जो है अलग अलग साइटोस्केलेटन जो है स्ट्रक्चर्स जो इनमें पाए जाते हैं, जो कि सेल को, जैसे हमारे लोकोमोटरी के लिए हमें क्या होते हैं, जैसे बोन्स हो गई, हमें जो है शेप देती है हमारी बॉडी को एक तरह से, ऐसे ही हमें शेल और जो है क्या करती है, हमें खड़ा करने में हेल्प करती है एक तरह से, बैकबोन होती है वो तो हमारी, बट लेकिन हमें जो शेप देती है अच्छी तरह से, पकड़ के रखती है हमारे जो बॉडी के आसपास चीज़ों को, तो लोकोमोटरी के लिए हेल्प करती है, बोन्स हो गई। तो और जो साइटोस्केलेटन क्या होता है, उसमें क्या होता है कि आपके जो सेल है उसके अंदर भी हमें सपोर्ट की जरूरत होती है, तो इस तरह से थ्रेड से जो है आपके जो साइटोस्केलेटन जो है साइटोप्लाज्म के अंदर से थ्रेड से जो है पाए जाएंगे, जो हर एक ऑर्गेनेली को जो है पकड़ के रखते हैं। इसके बारे में डिटेल में आगे हमें पढ़ना है। Their genetic material is organized into chromosomes. इनका जो जेनेटिक मटीरियल है वो किसमें ऑर्गेनाइज्ड है, क्रोमोसोम्स में जो ऑर्गेनाइज्ड है। इनमें आगे जो है क्रोमोसोम में अच्छी तरह से organized genetic material. All eukaryotic cells are not identical. हर एक जो सेल जो है आइडेंटिकल नहीं होता। Plants and animal cell different as the former possesses cell walls, plastids and large central vacuole which are absent in animals. तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं उनमें जो अलग अलग जो है पाया जाता है, अल-, अलग होते हैं, इनमें भी जो सेल्स जो है बिल्कुल सेम नहीं होते। जैसे कि जो जो प्लांट्स होते हैं उनमें सेल वॉल पाई जाती है, प्लास्टिड पाए जाते हैं और लार्ज सेंट्रल वैक्यूल पाया जाता है, जो कि 90% स्पेस तक जो है पूरे सेल का ले लेता है। लेकिन एनिमल्स हो गए उनमें सेल वॉल, प्लास्टिड और लार्ज सेंट्रल वैक्यूल जो है नहीं पाया जाता है एनिमल्स में, which are absent in animals, ये जो एब्सेंट होते हैं। On the other hand animal cells have centrioles which are absent in which are absent in almost all plants. क्या होता है दूसरी तरफ जो है एनिमल सेल्स हो गए उनमें जो सेंट्रियोल्स पाए जाते हैं, जो कि जो है जिनसे जो सेल डिवीजन में जो हेल्प होती है, उनसे स्पिंडल फाइबर्स निकलते हैं, एस्टर्स निकलते हैं, जिनसे स्पिंडल फाइबर्स निकलते हैं, इसके बारे में आगे पढ़ेंगे। तो क्या होता है वो सेल डिवीजन में जो हेल्प करते हैं, लेकिन ये प्लांट्स में जो है नहीं पाए जाते हैं। सो आई आपको इतना क्लियर हुआ होगा। तो आगे देखते हैं, आगे देखिए आपको जो है ये दिखाया हुआ है डायग्राम, तो इसको अच्छे एक इसको एक बार देख लेते हैं फिर भी, भी लेकिन हमें जो आगे इसके, इसके बारे में एक बार और मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि हमें इसके बारे में पढ़ना अच्छी तरह से अभी तो डिटेल में, या आपको जो लोकेशन याद होगी तो अच्छी बात होगी। ये लाइसोसोम हो गया आपका, और यहाँ पे आर ई आर मतलब रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ऐसा क्यों कहा, रफ मतलब राइबोसोम्स में जो है लगे होते हैं। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में या फिर उससे प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था। तो इसमें क्या होते हैं, राइबोसोम्स जो अटैच होते हैं। देखिए राइबोसोम्स इसके ऊपर दिखाए हुए हैं, तो इसे हम आर ई आर कहेंगे। और एस ई आर कौन सा हो गया, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। देखिए यहाँ पे दिखाया है, इसमें कोई भी राइबोसोम जो है इसमें अटैच नहीं है, बट इसमें आप देख सकते हैं इसमें अटैच्ड है राइबोसोम्स। ये एस ई आर हो गया स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम।
और ये प्लाज्मोडिस्मेटा हो गया, इसके बारे में पढ़ेंगे। माइक्रोट्यूब्यूल्स हो गया, मैंने आपको ये जो है माइक्रोट्यूब्यूल्स हो गए। और क्या हो गया इसमें, परऑक्सीसोम हो गया, साइटोप्लाज्म हो गया, ये आपका ये पूरा जो साइटोप्लाज्म हो गया, न्यूक्लियस हो गया, न्यूक्लियोलस हो गया, Golgi Golgi apparatus, nuclear envelope हो गई, इनमें एनवलप जो पाई जाती है, मैंने आपको बताया था यूकैरियोट्स में। ये Plasma Membrane हो गई, वैक्यूल हो गया जो कि 90% स्पेस तक जो है लेता है। और क्या हो गया इसमें, मिडल लैमिला हो गया ये वाला, ये Cell वॉल हो गई। अब बाहर वाली लेयर Cell वॉल होती है, अंदर वाली Cell Membrane होती है, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। तो इसके बारे में आगे हम अच्छी तरह से पढ़ेंगे, इसमें भी ऐसे ही जो है दिया हुआ है, तो इसके भी आप जो है स्किप कर सकते हैं, अभी इसके बारे में पढ़ेंगे। अब देखते हैं आगे। Let us now look at the individual cell organelles to understand their structure and functions. तो अब अलग अलग से हम एक एक ऑर्गेनेलिज को जो है अच्छी तरह से हम जो है डिस्कस करेंगे, अच्छी तरह से पढ़ेंगे एक एक ऑर्गेनेली के बारे में। तो सबसे पहले हम जो है किसके बारे में पढ़ना है, सबसे पहले हमें जो है Cell Membrane के बारे में पढ़ना है। तो Cell Membrane क्या है, आउटर मोस्ट जो है लेयर होती है Cell की। तो हमें देखना है जो आउटर मोस्ट लेयर होती है, पूरी जो है आउटर मोस्ट लेयर है किस तरह से जो है बनी हुई है, जो है आउटर मोस्ट लेयर आपकी Cell Membrane हम कहते हैं। तो कैसे ये जो बनी हुई है इसके बारे में अच्छी तरह से हमें पढ़ना है। तो एक बार इसके पढ़ने से पहले, एनसीईआरटी रीड पढ़ने से पहले मैं आपको जो है कुछ जो है बातें बता देता हूँ जिससे हमें जो है आसानी होगी। एक बार मैं आपको वैसे ही समझा देता हूँ एनसीईआरटी के बिना। तो इसमें क्या होती है, जो आपकी जैसे ग्लिसरॉल, मैंने आपको चैप्टर नंबर 16 में भी ग्लिसरॉल के बारे में बताया था, ट्राइग्लिसराइड्स हो गए, उसमें एक, एक जो है ग्लिसरॉल पाया जाता है, ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं जो कि फैट होता है, उसमें एक ग्लिसरॉल पाया जाता है और दो फैटी एसिड्स, फैटी एसिड्स पाए जाते हैं। अगर ये तो होते ही हैं ट्राइग्लिसराइड हम इसे कहेंगे, लेकिन इसके साथ मान लीजिए फॉस्फेट जुड़ गया, पी लिख देता हूँ, तो इसे हम क्या कहेंगे, फॉस्फोलिपिड कहेंगे। इसे हम क्या कहेंगे, फॉस्फोलिपिड कहेंगे, पी लिख देता हूँ तो इसे हम क्या कहेंगे, फॉस्फोलिपिड। तो एक बार रिपीट करता हूँ, जो ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं, ट्राई अब ये के लिए आप समझ लीजिए फैट्स होते हैं, फैट्स होते हैं, ट्राइग्लिसराइड फैट होता है। तो उसमें क्या होता है, ट्राइग्लिसराइड में एक, एक जो है ग्लिसरॉल होता है और दो फैटी एसिड्स होते हैं, फैटी एसिड्स होते हैं। अगर उसमें हम जो है फॉस जो है फॉस्फेट जो है जोड़ देंगे, फॉस्फेट ग्रुप जोड़ देंगे, तो वो क्या बन जाएगा, फॉस्फोलिपिड बन जाएगा। तो आई आपको इतना क्लियर हुआ होगा, फॉस्फोलिपिड बन जाएगा। अब इसके बाद देखते हैं इसमें क्या होता है फॉस्फोलिपिड में, ये आपकी Cell Membrane इस तरह से जो है, जो है होती है। ये आपकी जो ये आपकी इधर वाला क्या हो गया, ये हाई, ये जो है हेड पोर्शन होता है, इसमें जो है हाइड्रो जो आपकी फॉस्फोलिपिड होती है, ये वाला हेड पोर्शन होता है आपका जो फॉस्फोलिपिड का, और ये वाला टेल पोर्शन होता है। तो एक बार एक बार और बना देता हूँ। तो ये वाला आपका हेड पोर्शन हो गया और ये वाला टेल पोर्शन हो गया। तो ये वाला आपका हेड पोर्शन हो गया, एच लिख देता हूँ, ये वाला टेल पोर्शन हो गया। ये जो हेड पोर्शन होता है ये क्या होता है, हाइड्रोफिलिक होता है। हाइड्रोफिलिक मतलब हो गया वाटर से इसे डर नहीं लगता, पानी से डर नहीं लगता, मतलब क्या हो गया, पानी में जो है घुल सकता है, कोई दिक्कत नहीं आएगी इसे, पानी में जो है जो है वाटर में जो है घुल सकता है, कोई दिक्कत नहीं आएगी हेड को। ये हेड हो गया, मतलब ये क्या होता है, हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक मतलब ये पानी में घुल सकता है, इसे कोई इसे डर नहीं लगता पानी को। लेकिन जो आपका ये होती है टेल होती है, ये क्या होती है, हाइड्रोफोबिक होती है। एच वाई लिख देता हूँ, हाइड्रोफोबिक होती है। फोबिक मतलब फोबिया हो गया एक तरह से, तो इसे जो है डर लगता है वाटर से। वाटर जो है रिपेलिंग होती है, वाटर को जो है वाटर में नहीं नहीं घुलती है ये। जैसे कि आप तेल, तेल को जो आपको ऑयल हो गया उसको पानी में डालेंगे वो नहीं घुलेगा, तो इस तरह से जो है होती है ये हाइड्रोफोबिक होती है, ये पानी में जो है नहीं घुलती है ये। तो इसमें क्या होता है आपकी जो है कैसे अरेंज होती है, जैसे ये आपकी Cell Membrane हो गई, तो इसी को हम जूम करके मैं आपको दिखाऊं तो जैसे Cell Membrane होती है, Cell, Cell Membrane होती है आपकी, तो Cell Membrane को मैं जूम करके दिखाऊं तो आपको ये होगा हेड आपका और ये हो गई टेल। तो इससे बाहर क्या होगा, इसके बाहर भी जो आपको जो है फ्लूइड प्रेजेंट होगा और इसकी जो है अंदर भी क्या होगा, फ्लूइड प्रेजेंट होगा, जो Cell हो गया उसके अंदर भी। जैसे आपको एक बार डायग्राम से दिखाता हूँ, इसके अंदर Cell, ये Cell हो गया या ये वॉल हो गई आपकी, तो इसको जूम करके अभी मैं बताता हूँ आपको। इसके अंदर भी साइटोप्लाज्म होगा यहाँ पे सारी जगह, और बाहर भी इसके फ्लूइड होगा, इतना आपको पता ही है। इसके अंदर भी साइटोप्लाज्म होगा, इसके बाहर भी सारा फ्लूइड होगा। एक जेली जो मटीरियल होता है इसके अंदर फ्लूइड, सेमी फ्लूइड मटीरियल हमने पढ़ा था प्रीवियस से प्रीवियस वीडियो में, लास्ट सेकंड वीडियो में, इसके अंदर साइटोप्लाज्म पाया जाएगा, जेली जो है वाटर की तरह जो एक्ट करता है। तो मैंने आपको अभी भी बताया कि इसका जो हेड वाला पोर्शन होता है एच लिख देता हूँ, और इसके जो है हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक होता है, मतलब पानी से डर नहीं लगता। लेकिन जो टेल वाला पोर्शन होता है इसे जो हाइड्रोफोबिक होता है, पानी से उसे डर लगता है, वो जो है वाटर लविंग नहीं जो है होता। लेकिन जो आपका हाइड्रोफिलिक है वाटर लविंग होता है ये वाला। तो I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। अब हम आगे चलते हैं, तो इसमें क्या होगा, किस तरह से अरेंजमेंट होगी, आपकी Cell Membrane हो गई, इसको जो जूम करके देखें किस तरह से अरेंजमेंट है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया हेड वाला पोर्शन जो है बाहर की तरफ आएगा और टेल का पोर्शन अंदर की तरफ आएगा। ऐसे ही इधर भी क्या होगा, आपका ये टेल वाला पोर्शन जो है अंदर की तरफ आएगा। अब ऐसा क्यों हुआ कि ये दोनों टेल का पोर्शन जो है अंदर की तरफ आया और ये हेड के पोर्शन बाहर की तरफ? मैंने आपको अभी अभी बताया कि जो हेड वाला पोर्शन होता है उसे हम हाइड्रोफिलिक कहते हैं, पानी से डर नहीं लगता। तो ये बाहर का जो एनवायरनमेंट है फ्लूइड ही है, फ्लूइड ही है ज़्यादा, मतलब वाटर, वाटर सा है इसमें बाहर की तरफ, तो ये जो इंटरेक्ट करने में से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, पानी के साथ रह सकता है। लेकिन बीच में इसलिए प्रेजेंट हो गया क्योंकि ये हाइड्रोफोबिक होता है। मैंने आपको अभी बताई टेल हाइड्रोफोबिक होती है, पानी से ये डर लगता है, पानी से, तो पानी से डर लगता है तो इसे पानी तो हम नहीं रख सकते। क्यों? क्योंकि साइटोप्लाज्म अंदर क्या होगा, साइटोप्लाज्म जेली लाइक मटेरियल जो है सेमी फ्लूइड होगा, उसमें वो भी फ्लूइड होगा, बाहर भी फ्लूइड होगा, तो इसलिए हमने जो इसने बीच में रख दी है हमने टेल। सो आई आपको इतना क्लियर हुआ होगा। बीच में हमने इस क्यों रख दी, क्योंकि बीच में हमने टेल रख दी, क्यों? क्योंकि ये जो है हाइड्रोफोबिक होता है, पानी से जो है डर लगता है, वाटर लविंग नहीं होता। ये जो हाइड्रोफिलिक होता है वो वाटर लविंग होता है। सो आई आपको इतना क्लियर हुआ होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं। अब एनसीईआरटी से पहले एक और ये, ये तो मैंने आपको पॉइंट बता दिया अच्छी तरह से। अब एक और मैं आपको पॉइंट बताना चाहूँगा कि जो शुगर होती है, शुगर प्लस जिस पे जो प्रोटीन अटैच होता है, जिस शुगर पे प्रोटीन अटैच होता है उसे हम कहेंगे ग्लाई-, ग्लाइको प्रोटीन, जी और पी लिख देता हूँ, ग्लाइको प्रोटीन कहेंगे। तो जिस शुगर पे प्रोटीन अटैच होती है उसे हम क्या कहेंगे, ग्लाइकोप्रोटीन कहेंगे। लेकिन जिस शुगर पे आपकी क्या अटैच होती है, लेकिन जिस शुगर पे आपकी, जिस शुगर पे प्रोटीन हो गई ग्लाइकोप्रोटीन, लेकिन जिस, जिस आपकी शुगर पे क्या अटैच होगा, लिपिड अटैच होगा, उसे हम क्या कहेंगे, ग्लाइकोलिपिड कहेंगे, ग्लाइकोलिपिड कहेंगे।
तो ये पॉइंट और याद रखिएगा। जिस शुगर पे आपकी जो है क्या होगी, प्रोटीन अटैच होगा उसे हम ग्लाइकोप्रोटीन कहेंगे, जिस पे लिपिड होगा उसे हम ग्लाइकोलिपिड कहेंगे। तो इतनी टर्म्स याद रखिएगा, इससे जो आपका काम जो है चल जाएगा, जो अच्छी तरह से आपको समझ आ जाएगा एक एक चीज़ें। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है ह्यूमन आरबीसी में जो है देखा गया था जो है इस तरह से जो है सेल वॉल का जो है स्ट्रक्चर। तो ये, ये जो है पानी को जो है ये जो मैंने आपको बताया जो टेल होती है आपको जो है जो टेल हो गई, ये हेड हो गया, तो ये टेल जो है पानी से जो है हेट करती है, एक तरह से पानी को जो है हेट करती है, हाइड्रोफोबिक होती है, पानी से डर लगता है। और ये जो है हेड होता है, ये, ये मेन जो है इसमें यही है सबसे ज़्यादा कि ये हेड होता है आपका, ये जो हाइड्रोफिलिक होता है। स्टार्ट करते हैं। The detailed structure of the membrane was studied only after the advent of the electron microscope in nineteen fifties. तो सबसे पहले जो क्या हुआ, डिटेल स्ट्रक्चर हमने मेम्ब्रेन का कब पढ़ा, जब आपके पास इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आ गया था। हमने चैप्टर के स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप नाइनटीन फिफ्टीज़ में आया था, तो इसकी वजह से सारे सेल ऑर्गेनालिज के बारे में, Cell Membrane के बारे में जो है पता लगा। Meanwhile chemical studies on the cell membrane specially in human RBCs, mainly किस पे की गई, सबसे पहले ह्यूमन आरबीसीज पे, ह्यूमन रेड ब्लड सेल्स पे की गई। Enabled the scientist to deduce the possible structure of the plasma membrane, जिससे हमें पता लग पाया कि जो है कैसा जो है स्ट्रक्चर है Plasma Membrane का। These studies showed that cell membrane is mainly composed of lipids and proteins. तो इसमें क्या होगा, मेनली लिपिड्स और प्रोटीन्स की जो है बनी होती है आपकी Cell Membrane जो है किसकी बनी होती है, लिपिड और प्रोटीन की। The major lipids are phospholipids, मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले ही, फॉस्फोलिपिड की जो है मेनली बनी होती है। That are arranged in bilayer. Bilayer का मतलब क्या हो गया, इस तरह से जो अटैच होते हैं ये ऐसे, और ये इधर टेल हो गई और ये इसका जो है हेड हो गया, इधर देखिए इधर से हेड हो गया, जैसे ये हो गया, ये इसकी टेल हो गई, और ये देखिए इधर से भी इसकी टेल हो गई। ऐसे जो बाई लेयर, दो लेयर में एक तरह से जो है अटैच होते हैं, इस तरह से बाई लेयर जो है होती है, ऐसे ऊपर भी नीचे भी, इसे हम बाई लेयर कहेंगे। तो बाई लेयर में होते हैं, फॉस्फोलिपिड अरेंज इन बाई लेयर में अटैच होते हैं। Also the lipids are arrange within the membrane with the polar head towards the outer side. ये जो पोलर हेड हो गया ये बाहर की तरफ होगा, क्यों? क्योंकि इसे पानी से डर नहीं लगता, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया। एंड द हाइड्रोफोबिक टेल, जो टेल होती है हाइड्रोफोबिक होती है, तो क्या होती है, hydrophobic tail towards the inner part, ये अंदर की तरफ प्रेजेंट होगी, क्यों? क्योंकि इसे पानी से डर लगता है। अब ऐसा इसमें लिखा भी हुआ है क्यों होता है। This ensures that non polar tail, जो आपकी नॉन पोलर टेल होती है, नॉन पोलर टेल कहेंगे, ये, ये, ये जो आपका हेड होता है ये वाली हम कहेंगे, इसे हम कहेंगे पोलर हेड कहेंगे, पोलर हो गया, और ये जो आपकी टेल होती है इसे नॉन पोलर कहेंगे, नॉन, नॉन पोलर कहेंगे। तो क्या करता है, this ensures that non polar tail, जो आपकी टेल है नॉन पोलर टेल है of saturated hydrocarbon is protected from the aqueous environment, ये बाहर के एनवायरनमेंट से जो है बची रहेगी, वाटर से जो है बची रहेगी। In addition to phospholipids membrane also contain the cholesterol, तो कोलेस्ट्रॉल भी जो है इसमें पाया जाता है, किसकी जो है फॉस्फोलिपिड तो पाया जाता है, इसमें कोलेस्ट्रॉल भी जो है पाया जाता है, जो कि बफर की तरह जो एक्ट करता है। बफर की तरह मतलब अगर मान लीजिए आपका टेम्परेचर जो कम हो गया, ठंड में हो, ठंड में ऐसा हो, हो जाता है, मान लीजिए टेम्परेचर आपका बिल्कुल कम हो, जो है कम हो गया, तो क्या करेगा, सेल को जो है श्रिंक नहीं होने देगा, नहीं तो आपकी Cell Membrane जो आपस में चिपक जाएगी, जैसे Cell Membrane बिल्कुल चिपक जाएगी आपस में, बट ये श्रिंक नहीं होने देता। ये कौन, जो आपका ये कोलेस्ट्रॉल। तो इसके बारे में आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है।
Later, biochemical investigation, investigation clearly revealed that the cell membrane also possesses protein and carbohydrate. तो बाद में हमें ये और ज़्यादा अच्छी तरह से पता, पता लगा कि जो आपकी Cell Membrane होती है उसमें प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट भी पाया जाता है। The ratio of protein and lipid vary considerably in different cell types. जो आपके जो प्रोटीन और लिपिड की रेशियो होती है वो अलग अलग सेल्स में जो है अलग अलग टाइप की जो है पाई जाती है। तो हमें सबसे पहले जो ह्यूमन आरबीसी में पता लगा था, एरिथ्रोसाइट मतलब होता है आरबीसीज, एरिथ्रोसाइट मतलब आरबीसीज होता है। तो in human beings the membrane membrane erythrocyte, membrane of the erythrocyte मतलब आरबीसीज की अप्रॉक्सीमेटली 52% तो उसमें प्रोटीन पाया जाता है और 40% क्या पाया जाता है, लिपिड। तो 52% कितना हो, क्या हो गया प्रोटीन, और 40% क्या पाया जाता है, इंपॉर्टेंट डाटा, इसको याद रखने का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एज it is NEET में क्वेश्चन आ सकता है। ये 40% लिपिड पाया जाता है। तो आगे देखते हैं, अब, अब आगे हम देखते हैं depending on the ease of extraction. अभी आपकी Cell Membrane हो, ईज ऑफ एक्सट्रैक्शन कितनी आसानी से हम निकाल सकते हैं किसी चीज़ को। Membrane proteins can be classified in integral and peripheral. अब क्या होता है, जो आपके प्रोटीन्स होते हैं उन्हें हमें जो निकाल जो है निकाल भी सकते हैं और हम क्या कर सकते हैं उन्हें जो है निकाल भी सक जो है निकाल सकते हैं प्रोटीन्स को। अब किस कि, कितनी ज़्यादा आसानी से हम निकाल सकते हैं, तो ये दो टाइप क्लासिफ दो जो है टाइप में हम क्लासीफाई कर सकते हैं प्रोटीन्स को, एक इंटीग्रल हो गया, एक पेरिफेरल हो गया। तो पेरिफेरल मतलब क्या हो गया, पेरिफेरल पे कोने पे प्रेजेंट होंगी Cell Membrane, जैसे आपकी ये Cell Membrane होगी, जैसे Cell Membrane होगी और ये वाली भी, यहाँ पे क्या होंगे बिल्कुल कोने पे, यहाँ पे जो आपका प्रोटीन प्रेजेंट होगा बिल्कुल कोने पे जो प्रेजेंट होगा, आसानी से हम निकालना चाहेंगे तो इस प्रोटीन को हम बाहर जो है निकाल लेंगे। तो इसमें क्या होगा, peripheral proteins lie on the surface of the membrane, membrane के जो है बिल्कुल सरफेस पे जो ऊपर की तरफ यहाँ पे जो है पाया जाएगा बिल्कुल। लेकिन while the integral proteins are partially और totally buried in the membrane, जो है इसमें क्या होगा पार्शली या फिर थोड़ा बहुत या फिर बिल्कुल, जैसे मान लीजिए यहाँ पे या फिर बिल्कुल ही मान लीजिए यहाँ पे पूरा जो है Cell Membrane में धस गया, तो पार्शली या फिर टोटली जो है बरीड होता है ये। अब आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो इसमें जो डायग्राम दिया हुआ है fluid mosaic model of plasma membrane, इसके बारे में देखें फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में क्या है ये, तो देखते हैं। ये देखिए फॉस्फोलिपिड बाई लेयर हो गई, क्या हो गई आपकी फॉस्फोलिपिड बाई लेयर हो गई, तो मैंने आपको बताया था। और क्या हो गया इसमें देखिए ये जो पेरिफेरल प्रोटीन हो गया, पेरिफेरल जो आपका प्रोटीन हो गया, मतलब कोने कोने पे जिसमें पाया जा रहा है पेरिफेरल प्रोटीन, देखिए बिल्कुल कोने में पाया जा रहा है। और क्या हो गया, ये इंटीग्रल प्रोटीन हो गया, बिल्कुल बीच में धसा हुआ है। और ये आपकी शुगर हो गई, और जो आप ये आपकी शुगर हो गई जो कि ग्लाइकोप्रोटीन है एक तरह से, शुगर जो कि लिपिड से अटैच है ये, तो लिपिड से अटैच है तो मतलब ग्लाइकोप्रोटीन। और ये आपका कोलेस्ट्रॉल दिखाया हुआ है। तो इसमें देख सकते हैं आप ये जो हेड जो है ऊपर की तरफ है इसमें भी, और ये टेल जो है अंदर की तरफ है, तो ये बाई लेयर हो गया। तो आई होप आपको इतना क्लियर हुआ होगा। सो आज इस वीडियो में हम जो है इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है आगे जो है कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में आगे हम फ्लूइड मोज़ेक मॉडल देखेंगे क्या होता है, और Cell Membrane की जो फंक्शन देखेंगे, और उसके बाद कुछ टर्म समझेंगे, active passive transport, osmosis, diffusion और Cell वॉल, इसके बारे में पढ़ेंगे। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसे लगी। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।